कि अगर गुजिरार्त यूनिवरसिटी से देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इंटायर पुलिटिकल साइंस में डिग्री हासिल करी है तो वो डिग्री ना दिखाने के लिए वो विश्व विद्याले कोट क्यों जा रहा है डिग्री दिखाओ कैमपेन आज से रोज आम आदमी पार्टी के नेता कि वे भी अपनी डिग्रियां दिखाएं कि उन्होंने कहां से पढ़ाई की है कितनी पढ़ाई की है और मैं खास करके भारतिय जनता पार्टी से ये अपील करूंगी कि उनके नेता खास करके उनके साथियों को मेरा नमश्कार आज से हमें एक कैम्पेइन की शुरुवात कर रहे हैं उस कैम्पेइन का नाम है डिगरी दिखाओ कैम्पेइन आज से रोज आम आदमी पार्टी के नेता अपनी डिगरी को देश के सामने रखेंगे और दिखाएंगे आज इस डिगरी दिखाओ कैम्पेइन में शुरुवात मैं कर रही हूँ अपनी तीन डिगरीयां दिखाने से मैंने अपनी पहली डिगरी बिये दिल्ली उनिवर्सिटी से करी है ये मेरी बिये की डिगरी की सर्टिफाइड कॉपी है जो मैं आप सब के माध्यम से पुर्य दे ये मेरी डिगरी है ये उसकी सर्टिफाइड कॉपी है की है युनिवर्सिटी ओव ऑक्सवर्ड से ये उसकी डिगरी है ये ओरिजिनल डिगरी है उसके बाद मैंने एक दूसरी Master's डिग्री की है University of Oxford से Education में यह उसकी डिग्री है आज इस डिग्री दिखाओ campaign के तहत मैंने अपनी तीनों डिग्रियां दिल्ली University की और Oxford University की आप लोगों के माध्यम से पूरे देश के सामने रखी है और आज इस डिग्री दिखाओ campaign के माध्यम से मैं इस देश के सभी नेताओं से अपील करना चाहती हूँ के वे भी अपनी डिग्रियां दिखाएं के उनोंने कहां से पढ़ाई की हैं कितनी पढ़ाई की हैं और मैं खास करके भारतिय जनतापार्टी से ये अपील करूंगी कि उनके नेता, खास कर कि उनके वरिष्ट नेता, अगर उनके पास डिग्रियां हैं, तो वो जरूर वो डिग्रियां लेकर देश के सामने आए, मैं तो यह सोचती हूँ, कि मैंने दिल्ली उनिवरसिटी से पढ़ाई करी, तो अगर आज कोई दिल्ली उनिवरसिटी जाएगा या मेरे college, St. Stephen's college जहां से मैंने पढ़ाई की वो वहाँ पे जाएगा तो St. Stephen's college वाले और दिल्ली university वाले उनको बहुत गर्व से बताएंगे कि जी आतिशी ने यहां से पढ़ाई की, वो आज दिल्ली की शिक्षा मंतरी हैं, वो अच्छा काम कर रही है तो मेरे college, मेरे university वालों को इस बात पे गर्व होगा इसी तरहां से अगर किसी भी university से कोई पढ़ता है अलावाद university से हमारे देश के इतने इतने बड़े बड़े नेता पढ़के निकले देश के पूर्व प्रधान मंतरी चंदर शेकर जी वहां से पढ़े शंकर दयार शर्मा जी वहां से पढ़े अगर कोई अलावाद university जाएगा तो वह बहुत गर्व से बताएंगे कि जी चंदर शेकर जी यहां के पास आउट है शंकर दयार शर्मा जी यहां के पास आउट है तो मुझे इस बात पे थोड़ा अचम्भा होता है कि अगर गुजरात university से देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इंटायर political science में डिग्री हासिल करी है तो वो डिग्री ना दिखाने के लिए वो विश्वविद्याले कोट क्यों जा रहा है क्या उनको गर्व नहीं है कि उनकी university से कोई पढ़ा लिखा चात्राज देश का प्रधान मंत्री बन गया है मैं तो गुजरात विश्वविद्याले से यह कहूंगी कि आपको तो जो आपका इतना unique department है entire political science उसको तो प्रधान मंत्री के नाम पे उसका नामकरण में करना चाहिए खास करके इसलिए क्यूंकि हमें तो आज तक पांच और ऐसे लोग मिले नहीं हैं जिन्होंने इस विशे में डिग्री करी हो या पांच और ऐसे लोग मिले नहीं हैं जो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के क्लास में रहे हो या उनके साथ उन्होंने exam दिये हो तो अगर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी उस entire political science department के एकलौते छात्र रही हैं तो वो department तो जरूर उनके नाम पर उसका नामकरण होना जरूरी है तो इसलिए आज मैं अपील करूंगी फिर से भारतिय जनता पार्टी के नेताओं से और मैं तो कहूंगी देश के सारे राजनेतिक दलों के नेताओं से कि वो इस डिगरी दिखाओ campaign में शामिल हो और जिस तरहां से मैंने अपनी तीनों डिगरीयां दिखाई हैं उसी तरहां से मैं रिक्वेस्ट करूंगी भारतिय जनता पार्टी से उनके वरिष्ट नेताओं से कि वो भी सामने आकर अपनी डिगरीयां जरूर दिखाएं धन्यवाद को लेकर दुख है कि जो IIT ना सिर्फ पूरे देश में बलकि पूरी दुनिया में एक ब्रैंड है जहां के नाम पर दुनिया के सबसे बड़ी बड़ी कम्पनिया उस ब्रैंड को देखकर रिक्रूट करती है जिस ब्रैंड के आधार पर आज दुनिया की बड़ी बड़ी कम्पनियों के भारतिय लोग CEO बने हुए है आज उस IIT पर ही हमारे उप राज्यपाल महोदय सवाल उठा रहे हैं देखिए समस्या क्या है कि जिनको अपनी डिगरियां छुपानी है उनको औरों की डिगरियों पर सवाल उठाने ही पड़ेंगे मैं तो उप राज्यपाल महोदय से भी आग्रे करूंगी वो भी हमारी डिगरी दिखाओ campaign का हिस्सा बने वो भी अपनी डिगरी दिखाएं और वो आग्रे करें भारतिय जन्ता पार्टी के भी और नेताओं से कि वो भी अपनी डिगरी दिखाएं पूरे देश को पूरी दिल्ली को सब लोगों को पताता चले कि आखिर कर जो लोग दिल्ली के लिए जो लोग देश के लिए निर्णे ले रहे हैं आखिर उसमें कौन कितना पढ़ा लिखा है बिल्कुल campaign regular चलेगा रोज आम आदमी पार्टी के एक एक नेता अपनी दिगरी देश के सामने रखेंगे